हेलो एवरीवन, क्या हालचाल भाई? This is Zeeshan your maths mentor और class 9 के सारे बच्चों का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं इस अमेजिंग चैनल पर जिसका नाम है Magnet Brains। भाई आप उस चैनल पर हैं जहां पर किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक सारे वीडियोस, पूरा कोर्स आपको वीडियो फॉर्मेट में मिलता है and that too free of cost. जी हां, आप हमारे वीडियोस, सारे के सारे वीडियोस, चाहे आप कोई भी क्लास में हो, क्लास 1, 2, 3, 7, 8, 9, 10, 11, 12, किसी भी क्लास में हो, कोई भी स्ट्रीम हो, आप अपना पूरा का पूरा कोर्स वीडियो फॉर्मेट में फ्री में देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर, हमारी वेबसाइट पर और हमारे ऐप पर। जी हां, आपसे रिटर्न में हमें कुछ नहीं चाहिए सिवाय एक चीज के, और वो एक चीज है कंसिस्टेंसी। आप कंसिस्टेंटली आइए, रेगुलर आइए, वीडियोस देखिए, नोट्स बनाइए, पढ़ाई कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी हमारे वीडियो शेयर कीजिए सो that वो भी पढ़ाई करके अच्छे मार्क्स गेन कर सके। तो class 9 के प्यारे बच्चों, आज अपन शुरू करेंगे surface area and volume का NCERT एग्जाम्पल का पार्ट 1। हर एक्सरसाइज से पहले कुछ एग्जाम्पल्स दिए होते हैं जिनको समझना, अटेम्प्ट करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है because they give you an idea कि नेक्स्ट एक्सरसाइज में किस टॉपिक के ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस आ रहे हैं या आ सकते हैं। समझ में आई बात? तो आज अपन एग्जाम्पल्स देखेंगे, तीन एग्जाम्पल्स हैं आई गेस। तीनों एग्जाम्पल को आराम से देखेंगे बिकॉज ये एग्जाम्पल अगर तुमने समझ लिए तो तुम ये समझ लो तुम रेडी हो बेटा आगे जाने के लिए, आगे मतलब एक्सरसाइज पॉइंट वन करने के लिए। तो शुरू करते हैं आज का ये सेशन और ये जो वीडियो रहेगी इसमें पहला क्वेश्चन आपके लिए ये है। लेकिन इससे पहले कि मैं फर्स्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट करवाऊं बच्चों, मैं चाहता हूं कि अपन सबसे पहले सारे फॉर्मूलेज देख लें कोन के लिए, ठीक है। मैं साइड में सारे फॉर्मूले लिखता जाऊंगा। बच्चों कोन में तीन डायमेंशंस होती हैं, अगर आप अच्छे से देखो कोन में थ्री डायमेंशंस होती हैं। डायमेंशन बोले तो तीन चीजें होती हैं नापने को, मेजर करने को, ठीक है। वेरी फर्स्ट थिंग इज बच्चों, the very first thing is radius of its base. ये रेडियस हो गया, देखो ये रेड कलर से लिखा, ये रेडियस हो गया बच्चों। This is the radius of its base, तो इसको मैंने लिख दिया आर। बच्चों एक होती है परपेंडिकुलर हाइट जो 90 डिग्री बनाती है रेडियस से, तो ये हो गई सर हाइट, इसको मैंने लिख दिया बच्चों स्मॉल एच, इसको हाइट बोलते हैं। और एक होती है इंक्लाइंड हाइट या फिसल पट्टी जो कहते हैं ना, जैसे जिसको स्लाइड्स बोलते हैं, स्लेंट हाइट, क्या बोलते हैं सर? स्लेंट हाइट। ये हो गई बच्चों स्लेंट हाइट।
अरे <clears throat> ये दिख रही है, ये हो गई बच्चों अपनी स्लैंट हाइट। मैं ऐसे लिख दे रहा हूं, दिस इज स्लैंट हाइट, जिसको हम एल से शो करते हैं। डन। सबसे पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो मैं लिखूंगा वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, क्योंकि यार ये चीज आप इग्नोर नहीं कर सकते बेटा। एल, एच और आर में एक रिलेशन होता है, L square is equal to H square plus R square. बस ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रिलेशन है तीनों में। स्लैंट हाइट का square is equal to square of height plus square of radius, याद रखना। अब हम बात करते हैं सर, पहली चीज वॉल्यूम ऑफ अ कोन, आए या ना आए हम तो सारे फॉर्मूले लिखेंगे सर। फॉर्मूला क्या है कोन का? Volume one upon three pi R square H. Volume का मतलब है इस कोन के अंदर कितना पानी भर सकता है, कितने राइस भर सकते हैं, कितने वीट भर सकता है, कितनी चीज भर सकती है, capacity of a cone. Next sir, curved surface area of a cone. बेटा curved surface area में गौर से सुन लो, curved surface area में मेरे प्यारे बच्चे ये दिख रहा है ना गोल वाला पोर्शन, ये नीचे वाला सर्किल नहीं आएगा बिकॉज जो नीचे सर्किल है वो फ्लैट वाला सरफेस है, फ्लैट है, कर्व्ड नहीं है। सर ये जो साइड वाला पोर्शन है ना, this is called as curved surface area. इसका फॉर्मूला होगा pi into R into L, pi into radius into slant height L. बच्चों टोटल surface area की बात की जाए, total surface area pi R L. Total surface area में पता क्या होता, curved surface area भी आ जाएगा और नीचे का सर, नीचे का सर्किल का भी एरिया आ जाएगा। मतलब ऐसे आता है, देखो curved surface area pi R L ये भी आ गया, प्लस नीचे जो सर्कुलर शेप है ना, सर्कुलर फेस है, वो भी काउंट हो जाएगा और उसका एरिया होता है पाई आर स्क्वायर। पाई और पाई कॉमन उठा लो, एक आर और दो आर, एक आर कॉमन उठा लो, एल बचा प्लस यहां से एक आर बचा। ये होता है बच्चों total surface area of cone, pi R bracket L plus R, pi R bracket L plus R. तो ये फॉर्मूले हमें दिमाग में रखने हैं, भले ही वॉल्यूम पूछा जाए या ना पूछा जाए, हमें उससे मतलब नहीं है, ठीक है। चलो moving on to question number one, <clears throat> find the curved surface area of a right circular cone whose slant height, बच्चा स्लैंट हाइट दी गई है बेटा, slant height is L, L दिया गया है सर 10 सेंटीमीटर, And base radius is 7। Base radius, base का रेडियस, बेस होता है सर्कुलर शेप, तो रेडियस दिया है उसका आर 7 सेंटीमीटर। ठीक है, ये गिवन है बेटा, दीज आर गिवन थिंग्स, तो अपन ने लिख देना है गिवन। आराम से समझेंगे, किसी बात की जल्दबाजी नहीं करनी है बच्चों, ठीक है। ओके, क्या निकालना है भाई? curved surface area निकालना है सिलेंडर, अ, कोन का। भैया curved surface area क्या होता है? CSA, CSA stands for curved surface area. क्या होता है? पाई आर एल, ये बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है। Pi R L, pi into R into L. Pi की वैल्यू बेटा इन्होंने नहीं दी तो अपन 22/7 रख सकते हैं। 22/7 इंटू आर, रेडियस कितना है? 7 है, इंटू एल, एल कितना है? 10 है, तो 10 लिख लो भाई। 7 से 7 कट गया, 22 इंटू 10 आंसर आया 220 सेंटीमीटर स्क्वायर। बेटा रेडियस में यूनिट के ऊपर रेडियस कह रहा हूं यार, एरिया हो चाहे कर्व्ड हो या टोटल हो, एरिया एरिया होता है। एरिया में बच्चों यूनिट के ऊपर स्क्वायर लगता ही लगता है, स्क्वायर यूनिट हो जाती है, ठीक है। चलो moving on to next question, जल्दी से इसको इरेज कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों ये रहा, this is our next question number 2। जल्दी से पढ़ लो, स्लाइड चेंज कर दी है मैंने। The height of a cone is 16 centimetre, ठीक है sir, height of a cone H होती है, एल नहीं होती है बेटा। H is equal to 16 centimetre and its base radius is 12, base का रेडियस 12 है, ठीक है। <coughs> Find the curved surface area and total surface area, दोनों निकालना है। पहले अपन लिख देते हैं गिवन, ये चीजें हमको दी गई हैं सर, ठीक है, ये गिवन है। हमको बोला गया है find the curved surface area and total surface area. देखो बच्चों, curved surface area होता है sir pi R L, pi into R into L, L तो नहीं है तो एल निकालना पड़ेगा। टोटल surface area होता है दोस्त, देखो गौर से, टोटल surface area होता है बेटा pi R bracket L plus R, pi R bracket L plus R. Again L यहां भी नीडेड है, यहां भी रिक्वायर्ड है। एल नहीं पता, लेकिन इस रिलेशन से अपन एल निकाल सकते हैं, स्लेंट हाइट निकाल सकते हैं दोस्त। <clears throat> Relation says L square is equal to H square plus R square या R square plus H square, कुछ भी लिख दो कोई फर्क नहीं पड़ता। H square plus R square, ठीक है। एच है बेटा ट्वेल्व, सिक्सटीन और आर है ट्वेल्व, तो L square is equal to sixteen, H sixteen है तो सिक्सटीन का स्क्वायर प्लस आर ट्वेल्व है तो ट्वेल्व का स्क्वायर, ठीक है। सिक्सटीन का square two fifty six, L square is equal to two fifty six plus twelve का स्क्वायर इज वन फोर्टी फोर, दोनों ऐड कर देंगे फोर हंड्रेड आएगा। L square is equal to four hundred. बेटा एल से स्क्वायर हटेगा तो सामने वाला जो फोर हंड्रेड है वो स्क्वायर रूट में चला जाएगा, and four hundred is you should know twenty का square that is twenty into twenty, ठीक है, ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी, तो ट्वेंटी ट्वेंटी बाहर आ जाएगा, तो एल आ गया बच्चों twenty centimetre, slant height is twenty centimetre. यहां लिख लेते हैं, स्लेंट हाइट आ गई हमारे पास twenty centimetre. Done, yes sir. चलो दोस्त वैल्यू रखते हैं, सबसे पहले सी एस ए निकालते हैं। Let us calculate curved surface area. तो भैया C S A is equal to pi की वैल्यू हमें दी गई है दोस्त थ्री पॉइंट वन फोर रखनी है, जब नहीं दी होती तब आप कुछ भी रख सकते हो, ट्वेंटी टू अपॉन सेवन रख दो या थ्री पॉइंट वन रख दो, आपकी मर्जी के अनुसार। आर है बच्चों, आ, कहां चला गया, आर ट्वेल्व है इंटू एल अपना ट्वेंटी आया तो ट्वेंटी लिखते हैं, ट्वेंटी को टू इंटू टेन लिख देते हैं, ट्वेंटी को टू इंटू टेन लिख देते हैं, ये एल है, दिस इज एल। टेन का मल्टीप्लाई इस डेसिमल वाली चीज से कर दो और टू इंटू टेन इंटू मैं करता हूं, रुक जाओ, <clears throat> टू थ्री जा सिक्स, टू पॉइंट एट, टू ट्वेंटी का मल्टीप्लाई इसमें कर दिया, ये आया और इंटू ट्वेल्व बचा, इंटू ट्वेल्व, चलो ट्वेल्व का मल्टीप्लाई और करते हैं, ट्वेल्व एट जा नाइनटी सिक्स की सिक्स नाइन कैरी, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर और नाइन थर्टी थ्री, थर्टी थ्री की थ्री, थ्री कैरी, ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू और three seventy five, seven five three point six centimetre square, ये आंसर आया, ठीक है। ट्वेल्व एट जा नाइनटी सिक्स की सिक्स नाइन कैरी, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर और नाइन थर्टी थ्री की थ्री, थ्री कैरी, ट्वेल्व सिक्स जा seventy two, seventy three, seventy four, seventy five, ये आंसर आ गया बच्चों। This is curve surface area. अब चलते हैं टोटल surface area की तरफ, ठीक है। अच्छा टोटल surface area तो मैं निकालना एक और तरीके से सिखाऊंगा मैं, थोड़ा सा लेंदी जरूर है पर यार आना चाहिए तुम्हें निकालना, ठीक है सर। जैसे ये curved surface area निकाल लिया, अभी बात करते हैं अपन TSA, that is total surface area. Total surface area ये क्या है नहीं पता, चलो निकाल लेते हैं। Pi r bracket L plus R, done. चलो पाई 3.14, आर, आर कितना है भाई, आर है अपने पास 12 into L plus R, L कितना है 20, आर कितना है 12, 20 और 12 32 बेटा, 32 आया, 32 आ गया सर, ठीक है। 3.14 इंटू 12 इंटू 32, 12 टू ज़ा 24 की 4, 2 कैरी, 12 थ्री ज़ा 36, 37, 38, 384 इंटू 3.14। जल्दी जल्दी करना पड़ेगा, ठीक है, रफली कर ले रहा हूं मैं। 384, चलो हम्म, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन की सिक्स, वन कैरी, फोर एट ज़ा थर्टी टू और वन थर्टी नाइन की नाइन, थ्री कैरी, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन, ठीक है, into three eight four, three eight four, three four ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व की टू, वन कैरी, थ्री वन ज़ा थ्री और वन फोर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, सिक्स, नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व, नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन, वन कैरी, फिफ्टीन और one sixteen, one carry, eight, nine eight six three six, nine eight six point three six centimetre square. ये आंसर आ गया, दिस इज इट। ये अपना टोटल surface area आ गया, ठीक है। अभी देखना मैं बताना क्या चाह रहा था, ये तो आंसर आ गया अपना। अब तुम चाहो ना तो curved surface area की मदद से, curved surface area की मदद से टोटल surface area निकाल सकते हो। कैसे? एक तो तुम curved surface area निकाल चुके हो, अब एक तुम निकाल लो पाई आर स्क्वायर भैया, क्योंकि curved surface area और एरिया ऑफ लोअर साइड जो बेस होता है ना वो सर्कल के शेप में होता है। अगर इन दोनों को निकाल के ऐड कर दो तब भी टोटल surface area बन जाएगा। याद रखना बेटा, टोटल surface area बनता है curved surface area plus pi r square, ये कोन के लिए वैलिड है, ठीक है। चलो सर, तो ये भी करके दिखा दो सर। चलो दिखा देता हूं बेटा। पाई है 3.14 into r square, r is 12, तो 12 स्क्वायर दैट इज 144, ठीक है। 3.14 into one forty four. बेटा जो भी आए करके देखना जरूर, है ना, करके जरूर देखना। ये जो भी आए, जो भी what ever this will come, इसको और इसको बेटा ऐड कर देना, इन दोनों को ऐड कर देना, you will get your answer same as this, बिल्कुल यही आंसर मिलेगा आपको, ठीक है, 986.36, राइट, डन, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलो भाई सामने से हट जाता हूं, समझ लो अच्छे से। Next coming on to question number 3। <clears throat> चलो क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं सर, इसको इरेज करते हैं। Okay, example of NCERT number 3, a corn cob shaped somewhat like a cone has the radius of its broadest end. देखो एक्चुअली ये जो कॉर्न कॉब है, भुट्टा जिसको बोलते हैं, ये उन्होंने कहा है कोन की तरह है। This is just like a cone, एक कोन की ही तरह है। और जो ब्रॉडेस्ट एंड है, ये, ये जो मैं बना रहा हूं ना, ये ब्रॉडेस्ट एंड है, सबसे ज्यादा चौड़ा पार्ट, चौड़ा पार्ट, चौड़ा मतलब वाइडेस्ट। तो सर ये वो जो वाइडेस्ट एंड है ना, उसका रेडियस 2.1 सेंटीमीटर दिया है। तो ये हो गया, ये वाला हिस्सा हो गया बेटा इसका, और ये जो रेडियस दिया गया है इट इज गिवन 2.1 सेंटीमीटर। तो 2.1 सेंटीमीटर को 21/10 सेंटीमीटर अपन कहेंगे, ठीक है, 21/10 सेंटीमीटर। उसका रीजन है, डेसिमल हटा दो ज्यादा सही रहेगा, ठीक है सर। रेडियस हो गया, okay, and the length is 20 centimetre, यहां से लेकर पूरा यहां तक जो है 20 सेंटीमीटर है, मतलब they are saying the length of this part, इस कोन की, इस भुट्टे की जो लेंथ है, स्टैंडिंग लेंथ, जिसको हम एल्टीट्यूड भी बोलते हैं, यहां से लेकर यहां तक जो 90 डिग्री बनाती है रेडियस के साथ, ये सर हमको 20 दी गई है। तो height is equal to 20 centimetre, H is equal to 20 centimetre, ठीक, okay sir. <clears throat> Now if 1 centimeter of the surface carries an average of 4 grains, एक सेंटीमीटर एरिया में, 1 सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया में, बच्चों गौर से सुन लो, 1 सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया में 4 भुट्टे के दाने आते हैं, भुट्टे के 4 दाने, 4 कॉर्न ग्रेन्स, दाने होते हैं ना जिसको अपन क्या बोलते हैं, कॉर्न के दाने बोलते हैं ना, तो दे आर 4, 4 ग्रेन्स हैं, ठीक है sir, 4 grains are there. ठीक है, find how many grains you would find on the entire cob. पूरे कोब के ऊपर आपको टोटल कितने ग्रेन्स देखने को मिलेंगे? They are asking total number of grains which the entire cob has. बताओ बेटा क्या होगा आपके according, what could be the entire number of grains on this cob? <clears throat> बताओ। Find how many grains you would find on the entire cob. <coughs> कर लोगे? चलो। <coughs> चलो भाई देखो, पहली बात तो ये समझो कि अपन को कौन सा एरिया निकालना है, ये आपको समझना जरूरी है। ठीक है, first of all you have to understand this, कौन सा एरिया चाहिए, बहुत गौर से सुनना। हम कंसीडर कर रहे हैं कि इसके साइड्स में लगे हुए हैं दाने, यहां थोड़ी ना लगे होते हैं, नीचे थोड़ी ना लगे होते हैं दाने, कॉर्न के दाने नीचे थोड़ी ना लगे होते हैं, साइड्स में लगे होते हैं। तो हम कंसीडर करेंगे curved surface area, हम कंसीडर करेंगे sir curved surface area of cone. ठीक है सर, जो कि फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, it is pi into R into L. L तो है ही नहीं है सर, तो एल निकालेंगे बेटा। एल निकालने के लिए ये वाला अपन को एक्सप्रेशन चाहिए पड़ेगा, L square is equal to R square plus H square, या आप H square plus R square भी लिख सकते हैं। <clears throat> L square is equal to R कितना है भाई, रेडियस 2.1 था, L square is equal to 2.1 का स्क्वायर प्लस एच स्क्वायर का मतलब हो गया 20 का स्क्वायर। ठीक, सॉल्व करते हैं। L square is equal to 4.41, 441 होता है इसका स्क्वायर 21 का, तो 4.41 प्लस 20 का स्क्वायर इज 400। ठीक है, ऐड करेंगे तो सर एल स्क्वायर आएगा 404.41, 404.41।
अब सर कई लोगों को ये ब्रेक करना नहीं आएगा कि सर एल स्क्वायर अगर ये है तो L is equal to under root four zero four point four one. कैसे ब्रेक करेंगे इसको, चलो बता दे रहा हूं। लॉन्ग डिवीजन मेथड काम आएगा बच्चों, ठीक है, लॉन्ग डिवीजन मेथड काम आएगा। अब ये क्या होता है चलो देख, देख लेते हैं जल्दी से। हमें 404.41, तो अपन इसको लिखेंगे 404.41, इसके आगे दो जीरो और लिख लो, चलो वैसे जरूरत नहीं पड़ेगी, खत्म हो जाएगा। <clears throat> सुनो बेटा, डेसिमल के बाद यहां दो डिजिट्स का पेयर बना लो और डेसिमल के पीछे भी दो डिजिट्स का पेयर बना लो। ये अकेला रह गया, रह जाने दो, कोई समस्या नहीं, ठीक है। डेसिमल के पीछे बनाएंगे, पीछे की तरफ से फोर और जीरो, और ये रह गया, रह जाने दो, और इसके आगे बनाएंगे, ठीक है सर। फिर हम टेबल पढ़ेंगे टू की, टू टू जा फोर, तो सर ये कट गया। अब ये पूरा पेयर नीचे आएगा बच्चों, this whole pair will come zero four, ये पूरा पेयर नीचे आएगा। अब बच्चों हम टू प्लस टू फोर लिखेंगे यहां, ठीक है, टू प्लस टू फोर लिखेंगे सर हम यहां। अब फोर के आगे अगर आपने वन लगाया तो आपको यहां भी वन लगाना पड़ेगा, गेटिंग माय पॉइंट। अगर आपने फोर के आगे टू लगाया तो आपको यहां भी टू लगाना पड़ेगा। लेकिन सर अगर हमने इसके आगे फोर के आगे वन लगाया और यहां वन लगाया तो इसका मल्टीप्लाई वन से करना पड़ेगा, फोर्टी वन, ये तो बहुत बड़ा आ रहा है। तो क्या करें सर, हमें यहां पर सबसे पहला काम करना पड़ेगा, जीरो लगाना पड़ेगा, और फिर हमने जीरो लगाया, और जैसे ही हमने जीरो लगाया फोर्टी का मल्टीप्लाई जीरो से होगा, फोर्टी इंटू जीरो जीरो, बेटा यहां लिख दो, ये फोर बचा। अब ये पॉइंट का फोर वन पूरा नीचे आ जाएगा, पूरा नीचे आ गया बेटा। फोर्टी प्लस जीरो तो फोर्टी ही बचा। फोर्टी, गौर से सुनना बेटा, इसको हटा दूं, फोर्टी जैसे टू प्लस टू फोर आ गया था, अब forty plus last digit, forty plus last digit, forty plus zero will be forty, four zero. अब सर यहां अगर आपने वन लगाया, अगर इसके आगे आपने वन लगाया तो आपको यहां भी वन, और डेसिमल के बाद वाला वैल्यू आ गया ना तो डेसिमल लगा दो। अगर यहां मैंने वन लगाया तो मुझे यहां भी वन लगाना पड़ेगा और मुझे इसका मल्टीप्लाई भी वन से करना पड़ेगा। अगर मैंने यहां टू लगाया तो मुझे यहां भी टू लगाना पड़ेगा और इसका मल्टीप्लाई टू से करना पड़ेगा। पर सर यहां वन ही लिख दो, four zero one into one, four zero one ही आ जाएगा।
ठीक है, तो सर ये कितना आया, 40 बचा। इतना कॉपी कर लो क्योंकि मुझे करना है इसको क्लियर, इसको क्लियर करना है मुझे। डन। चलो ऐसे ही सर इसको पूरा सॉल्व करेंगे तो 20.11 आ जाएगा, ऊपर आ रहा था ना 20.1, एक और 1 आ जाएगा, तो ये हमको देगा 20.11, 20.11 सेंटीमीटर। बच्चों अगर आपको लॉन्ग डिवीजन मेथड बहुत डिटेल में सीखना है तो कमेंट कर देना, मैं जरूर एक वीडियो, डेडिकेटेड वीडियो बना के आपको सिखा दूंगा लॉन्ग डिवीजन मेथड। ठीक है, चलो <clears throat> सर ये आ गया L that is slant height. चलो curved surface area निकालें सर। पाई दिया है क्या? नहीं दिया। चलो सर पाई की वैल्यू हम रखेंगे 22/7, आर की जगह हम रखेंगे 21/10, एल की जगह हम रखेंगे सर 20.11, 7 से this is gone for 3 times, 3 into 22 66 into 2, इसको डिवाइड कर दे रहे हैं 2.011, 10 नहीं है बेटा अब नीचे 10 से अपन ने इसको डिवाइड कर दिया तो डेसिमल और पीछे आ गया। चलो मल्टीप्लाई करते हैं और पता लगाते हैं कितना क्या है। ठीक है, चलो रफली मल्टीप्लाई कर दें, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स जीरो ज़ा जीरो, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। ठीक है, 1 2 0 6 6 ऐड करेंगे 1 3 2 7 2 6, 1 3 2 7 2 6। ठीक है, और डेसिमल के बाद 3 डिजिट है बेटा, तो 3 डिजिट जल्दी से 1 2 3, 3 डिजिट यहां पर लगा लो डेसिमल, और ये आ गया अपना सेंटीमीटर स्क्वायर। इतना कॉपी करो, फिर अपन आगे चल के नंबर ऑफ ग्रेन्स फाइंड करते हैं। अब बेटा अपन निकालेंगे नंबर ऑफ ग्रेन्स। भाई टोटल टोटल अपन के पास एरिया आ गया है, नंबर ऑफ ग्रेन्स निकाल लेंगे। ठीक है, नंबर ऑफ ग्रेन्स के लिए क्या सिस्टम है बेटा, ये मैं इरेज कर दूं पहले। सर नंबर ऑफ ग्रेन्स के लिए हमें दे दिया गया कि मैं पहले हेडिंग डाल दूं नंबर ऑफ ग्रेन्स।
ठीक सर, एक सेंटीमीटर स्क्वायर में चार ग्रेन्स लगे हुए हैं, इतने एरिया में फोर ग्रेन्स लगे हुए हैं। फोर ग्रेन्स मतलब भुट्टे के चार दाने। तो सर इतने एरिया में कितने ग्रेन्स होंगे? अरे मल्टीप्लाई कर दो ना यार। तो total number of grains will be, total number of grains will be total area into four, खत्म, दैट्स इट। ठीक है, टोटल एरिया इंटू फोर। अच्छा मैं एक काम करूं, अगर मैं फोर से इसका मल्टीप्लाई कर देता हूं तो डेसिमल उड़ पाएगा क्या? तब भी डेसिमल उड़ेगा नहीं। चलो डायरेक्ट मल्टीप्लाई करते हैं। One three two point seven two six into four, four six ज़ा ट्वेंटी फोर की फोर, टू कैरी, फोर टू ज़ा एट और टू टेन की जीरो वन कैरी, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट और वन ट्वेंटी नाइन टू कैरी, फोर टू ज़ा एट और टू टेन की जीरो वन कैरी, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और वन थर्टीन की थ्री वन कैरी, फोर वन ज़ा फोर और वन फाइव, लगभग लगभग फाइव थर्टी वन ग्रेन्स। इसको राउंड ऑफ करोगे ना तो फाइव थर्टी वन ग्रेन्स के आसपास आएगा। दिस इज आवर आंसर। ठीक है, ये अपना आंसर आ गया। कॉपी कर लो, खत्म हो गया बेटा सेशन। तीन एग्जाम्पल्स अपन ने बहुत अच्छे तरीके से समझ लिए हैं। डन। <coughs> चलो चलो भाई सेशन खत्म करते हैं। आपने एग्जाम्पल अच्छे से समझ लिए होंगे और फिर अपन चलेंगे अब दूसरी मतलब एक्सरसाइज वन की तरफ। ठीक है, आप हमारी वेबसाइट पे भी जाके पढ़ाई कर सकते हो। वेबसाइट पे सारे वीडियोस आपको वैसे के वैसे ही मिलेंगे जैसे हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको दिखाई देते हैं। आप हमारे यूट्यूब चैनल पे तो पढ़ाई करते ही हो ऑफकोर्स, पर आप हमारी वेबसाइट पर भी जाके पढ़ाई कर सकते हो, हमारी ऐप को भी यूज कर सकते हो to study, to watch videos and clear your concepts. उसके लिए बच्चों आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाना होगा, सर्च करना होगा Magnet Brains, आपको हमारी ऐप मिल जाएगी, इंस्टॉल कर लेना और उस पर भी पढ़ाई करना। आप वेबसाइट पर जब पढ़ाई करोगे, जो वीडियोस देखोगे ना, उन वीडियोस को देखते टाइम आपको कोई एड्स नहीं मिलेंगी और आपसे कोई पैसा नहीं लिया जा रहा है। सारे videos full course free of cost आप देख सकते हैं without any headache, without any cost, without any charge. बस रिटर्न में आपको पता ही है हमें क्या चाहिए। रिटर्न में हमें आपसे चाहिए कंसिस्टेंसी, रेगुलरिटी और हमेशा पढ़ाई करने वाला वादा। ठीक है, जल्दी मिलेंगे next session. Till then happy learning, take care, bye.